बॉलिवोड में अक्सर देखा जाता है कि आक्टर्स के बच्चे ही इंडस्ट्री के किसी ना किसी बड़े बैनर के स्थ्रू अपना डेब्यू करते हैं और जनता उन्हें पसंद भी करती है मगर कई दफा ऐसा भी देखा गया है कि बॉलिवोड के स्टार केट्स मूवी में काम ना करते हुए अलगी फील का हिस्ता बन जाते हैं मगर अपने पेरेंट्स की वज़े से हमेशा लाइम लाइट में बने रहते हैं आज हम ऐसे बॉलिवोड केट्स के बारे में बात करेंगे जो की बॉलिवोड इंडस्ट्री से दूर रहना पसंद करते हैं आईए जानते हैं पूरी खबर लेकिन उससे पहले अगर आप हमारी ये वीडियो फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें फैमिली के ट्रेडिशनल को फॉलो ना करते हुए सिंपल लाइफ जीना पसंद करती हैं तो वहीं बता दे श्वेता की फैमिली के सभी लोग इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं और सभी सुपर स्टार है श्वेता नंदा ने शादी भी एक बिजनेस मैन निखिल नंदा से क रिया कपूर रिया कपूर अनिल कपूर की डॉटर है जो हमेशा से इंडस्ट्री से स्पेस बना कर चलती हैं हाला कि सोनम और हर्श वदन भी अपने पापा अनिल कपूर की तरह इंडस्ट्री का ही हिस्सा है मगर रिया हमेशा लाइम लाइट से दूर ही रहती है हाला कि उन मेकर और प्रड्यूसर करन बोलाने से शादे की है नमब थ्री सबाली खान सभाली खान सैफ अली यानि हमारे छोटे नवाब की बेहन है मगा सबाली ने कभी इंडुस्ट्री में अपनी दिल्चस्पी नहीं दिखाई वो हमेशा से ही मीडिया और मुवी लाइन से दूर रही ह सुजैन के भाई भी अपने फादर की तरह इंडुस्ट्री का ही हिस्सा है मगर हमेशा से इंडुस्ट्री में काम करने को ना पसंद किया है हाला कि सुजैन खान ने रित्तिक रोशन से शादी किया था और फिर बाद में अन्रुन रीजन की वज़े से अपना डायवर्स अन अलवीरा सल्मान की सिस्टर है मगर बाकी फैमली मेंबर्स की तरह अलवीरा को बॉलिवुड में काम करना बिल्कुल भी नहीं पसंद हाला कि अलवीरा एक गुड़ स्क्रिप्ट राइटर है अलवीरा खान हमेशा से ही मीडिया एंड लाइम लाइट से तूनी बनाकर रखत हैं अपने काम और अपने आक्टिंग के लिए मगर इनके बच्चे हमेशा से ही फ्लिम लाइन से दूर रहे हैं तो आपको हमारी आज की स्टोरी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं